जय हिंद दोस्तों, मैं Ranveer Singh स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके परिवार math and GS classes MGS classes में। तो दोस्तो आज हम लोग बात करने वाले हैं आ, ये जैसा कि अब सभी लोग जानते हैं कि 15 दिसंबर से आ, पेपर जो है आपके railway के ntpc और GROUP D के हो सकते हैं। तो इसके साथ ये Maths का प्रैक्टिस सेट है ना, तो ये सेट नंबर सिक्स है। और यकीन मानिए और प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, है ना। आपको सारा कुछ क्लियर है लेकिन फिर भी और रिवीजन क्विक रिवीजन ज़रूरी है, तो प्रैक्टिस सेट के तहत ये चीज़ें हो जाएंगी। और साथ ही साथ बाकी अन्य exam के लिए भी महत्वपूर्ण रहने वाला है जिसमें Maths पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप किसी भी कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रहे हैं जिसमें Maths पूछे जाते हैं तो Maths को कंप्लीट देखिए, है ना। तो चलिए वीडियो शुरू करें। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए जिससे मिल सकेगा नोटिफिकेशन सबसे पहले। और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए लाइक करिए वीडियो को और देखते हैं, देखिए कैसे कैसे प्रश्न आपको नए नए भी मिलेंगे, है ना, कुछ अच्छे भी मिलेंगे और कुछ नॉर्मल से भी क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। तो सारे प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करते हुए चलेंगे। तो देखिए सबसे पहले हो जाएगा सबसे उपयुक्त विकल्प चुनेंगे, और ये मैं देख रहा हूँ आमतौर पे है, देखिए तीस साठ बहत्तर का महत्तम समापवर्त है, यानी एच सी एफ पूछ रहा है। अब सोचिए ये कौन नहीं लगा लेगा, सभी लोग लगा लेंगे तो कहेंगे इसका क्या ज़रूरत है भाई प्रैक्टिस सेट या प्रैक्टिस करने की, तो आमतौर पे है ज़रूरत, ठीक है। क्योंकि अब देखिए इसमें आप बहुत सारे तरीके से लगा सकते हैं, लेकिन हम लोग ये जो यूक्लिड प्रमेय विभाजन वाला मामला होता है इस तरीके से सॉल्व कर लेते हैं ना। तो इस तरीके से ये तो चलिए ये तो डिवाइड हो गया, यानी कि जो जीरो बनाएगा वही मासा होता है। तो ज़रा देखते हैं क्या तीस बहत्तर को भी जीरो बना देता है, अगर बना देता है तो ठीक है, नहीं बनाता है तो भाई आगे जाना पड़ेगा। तो कहाँ बना पा रहा है, देखिए साठ बारह बचा हुआ है। और अब चूंकि यहाँ तीस उतारेंगे ये जानते हैं आप लोग, अगर कुछ जो भी बिगनर्स हैं वो भी समझते चलें और कमेंट कर सकते हैं, तो उस पर टॉपिक पे वीडियो बन जाएंगे, बाकी सब जानते होंगे ना। तो बारह दूनी चौबीस हो गया, फिर आपके पास कितना बचा है छः, अब ये छः दूनी बारह, यानी कि जो भी जीरो बनाएगा वही आंसर हो जाएगा। तो इसमें बहुत कम समय लगता है आमतौर पे, इतना ज़्यादा कोई इशू नहीं है, ऐसे भी हो जाता है बिना लगाए, लेकिन फिर भी इस तरीके से हम लोग लगाते हैं। मैं मैं जो तरीका होगा मैं पूरा पूरा लिख के ही बताऊंगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे बात आपको समझ में आनी चाहिए। ऐसे आप अपना आंसर बिना लगाए या जल्द से लगा के आप बता सकते हैं, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, ये तो कोई दिक्कत नहीं था। अब आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट, सबसे उपयुक्त विकल्प फिर सॉरी विकल्प फिर से चुनना है। इसमें एलसीएम कह रहा है। अब देखिए एलसीएम कह रहा है तो अब उसका तरीका ज़्यादा कुछ तो है नहीं, है ना, कि एलसीएम ज्ञात करना है तो भाई कोई Sort Trick हो, ठीक है, वो अपने आप हो जाता है, है ना। देखिए कैसे कर लेंगे, जैसे अब देखिए जो बचपन टाइप का मामला है वो इस तरीके से ही तो होता है।
है ना, ऐसे करेंगे। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, तो कम समय में भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। जैसे पाँच से आपने कर लिया तो तीन यहाँ बचा हुआ है और छः यहाँ बचा है, चौबीस यहाँ बचा है। अब तीन से कर लीजिए, है ना, तीन तो यहाँ दो बच गया और आठ बच गया, तो ये आठ में से भी आप एक दो निकाल लीजिए तो बचेगा क्या यहाँ पे चार, तो चार दो तीन पाँच ये हो जाएंगे ना, तो पाँच दूनी दस और तीन चक्कू बारह यानी कि एक सौ बीस, इस तरीके से हो जाएगा। नॉर्मल तरीका है। तो अब सोचिए एलसीएम एचसीएफ भी पूछा जाता है, ऐसे आप सोच रहे हैं, ये देखिए ntpc का ही है तो ऐसे ही पूछे जाते हैं। अभी आगे और भी मिलेंगे आपको, है ना। तो आगे क्या है, इक्कीस चॉकलेट पाँच अनुपात दो के अनुपात में साझा किया जाता है, तो छोटे हिस्से में चॉकलेट की संख्या। तो देखिए इसमें बहुत सारे तरीके से इसको लगा सकते हैं आप, और चूँकि बहुत जल्दी हमें निकालना है तो हमें क्या है, छोटे वाले के हिस्से की बात हो रही है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे इक्कीस लिखिए, बात छोटे की है तो छोटा वाला यहाँ है ना, तो छोटे को दो से गुण, छोटा वाला वैल्यू तो यही है ना, तो दो और इन दोनों को जोड़ दीजिए, बस हो गया। तो कितना हो जाएगा छः। अब इसको ऐसे ही बताया जा सकता था, लेकिन फिर भी मैं लिख रहा हूँ जिससे आपका रिवीजन हो जाए, है ना। इस तरीके से छोटे वाले हिस्से का जिसमें से हिस्सा निकालना है वो, और गुणे जिसका निकालना है वो, और बटे उन दोनों का अनुपातिक मानों का योग, ठीक है। या आमतौर पे जब एक्स एक्स मान के तब भी उसी तरीके से हो जाता है, कोई दिक्कत है नहीं उसमें। आगे आगे हम लोगों का पांचवा वाला क्वेश्चन जो हो जाएगा, उसमें क्या करना है हम लोगों को, व्यक्ति एक किसी कार्य को अड़तालीस मिनट में पूरा कर सकता है, जबकि व्यक्ति बी उसी कार्य को साठ मिनट में पूरा कर सकता है। अगर वे एक साथ उसी कार्य को करें तो पूरा करने में कितना समय लगेगा। अब अलग अलग है, देखिए बड़ा नॉर्मल सा, और हाँ ये थोड़ा सा आप लोग इसको सीरियस मत लीजिएगा, कटे फटे हैं तो, और चूंकि अगर मैं टाइपिंग करूँगा तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, है ना, तो कम से कम प्रैक्टिस सेट मिल पाएंगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट मिले, और इसमें आपके जो UPP और उसमें delhi police वाले जो हैं उनके लिए भी प्रैक्टिस सेट मिलता रहेगा। बाकी Maths, Reasoning and GS सारी की सारी प्रैक्टिस सेट आपको मिलती रहेंगी। तो बने रहिए चैनल के साथ, और बहुत ज़रूरी है, इसका फ़ायदा जब पेपर होगा तब आपको नज़र आएगा। फिलहाल हम लोग बात ज़्यादा कर लिए, और ए और बी दोनों का है तो क्या करना भाई, उसको जोड़ लीजिए ना, और क्या करते हैं, एक साथ काम हो जाएगा, ऐसे तो करते हैं बस उसको सोल देखिए ए का कार्य एक, ए की कार्य क्षमता प्लस बी की कार्य क्षमता, ये कार्य क्षमता बटे में हम जो कर लेते हैं ना तो कार्य क्षमता आती है। चूंकि एक मिनट में अड़तालीस मिनट में इतना काम करता है तो एक मिनट में उस कार्य का क्या करेगा, एक बटे अड़तालीसवां भाग कर लेगा ना।
यही तो है, तो कार्य क्षमता ही होती है। तो समय पूछ रहा है तो हम लोग समय अभी बता लेंगे, जब जब वैल्यू आ जाएगी तो निकाल लेंगे। तो हाँ, इसका एलसीएम क्या आएगा, देखिए बारह सौ अड़तालीस, बारह पंचे साठ, तो आप देख रहे हैं, देखिए बारह और इसमें चार और पाँच बच गया, तो इस तरीके से हो गया, क्या दिक्कत है, बीस हो गया और बारह दूनी चौबीस हो गया, दो सौ चालीस हो गया, एलसीएम हो गया दो सौ चालीस, ठीक है। अब इसको आप यहाँ पे अड़तालीस से क्या कर सकते हैं, अड़तालीस से भाग करिए दो सौ चालीस को, तो देखिए अड़तालीस से यदि आप भाग करते हैं तो देखिए बारह चौको अड़तालीस तो था, तो आप देख रहे हैं अड़तालीस और उसके बाद ये अड़तालीस है, पाँच एक्स्ट्रा बन रहा है, तो यहाँ डायरेक्ट आप पाँच इस तरीके से लिख लीजिए, आप भाग कर सकते हैं, आपकी मर्जी है ना। और फिर यहाँ पे देखिए बारह पंचे साठ है तो चार ही तो बन रहा है, या छः चौक चौबीस भी चार बन रहा है, तो इस तरीके से आगे सॉल्व कर लीजिए, नौ दो सौ चालीस और इसका सही बटे में आने लगा, यानी कि सेकेंड में है तो सही बटे में हम लोग निकाल लेंगे, फिलहाल जो हो सकता है पहले कर लेते हैं। तो तीन अट्ठे चौबीस, अब ये जो है हम इसको अब ऐसे निकालेंगे, है ना, आप इसको लिख सकते हैं अस्सी, यहाँ पे अस्सी मतलब क्या है, कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, नौ तीन तिरानवे, तीन अट्ठे चौबीस, हाँ अब हमें क्या करना है, भाग करना है, ठीक है। तो तीन दूना छः और तीन छः अट्ठारह, छब्बीस है, छब्बीस है, ज़्यादा आगे करना नहीं है, आप करना चाहें तो कर सकते हैं। दो सही तीन है ना, तो इसको आप साठ से गुणा करा लीजिए, तो तीन दूनी छः, चालीस आ गया। तो इतना ज़्यादा टाइम लगता नहीं आमतौर पे, आराम से हो जाएगा। तो ये तरीका है, ये काम समय से संबंधित, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। राजेश पाँच मीटर प्रति सेकेंड की गति से पैदल चल सकता है या बीस मीटर प्रति सेकेंड की गति से साइकिल चला सकता है। वह परिवहन के दोनों तरीकों के संयोजन से 600 मीटर की दूरी को तय करने के लिए 45 सेकेंड लेता है। राजेश ने साइकिल कितनी देर से चलाई? बड़ा आसान है, देखिए कुछ करना नहीं है। आ, मैं इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बेसिक से बात करूंगा, ठीक है। मैं मुझे लग रहा है कि सब पे थोड़ी सी बात करनी चाहिए, है ना, और इतना ज़्यादा शॉर्ट में हाँ समझाते हुए बात को आगे हम लोग चलते रहेंगे लेकर के। देखिए राजेश पाँच मीटर प्रति सेकेंड की गति से पैदल चलता है। मान लीजिए पैदल चलना है तो आप आप उसको ऐसे ठीक नहीं लगता, मान लेते हैं पैदल वाला एक्स है, ठीक है, या 20 मीटर प्रति सेकेंड की गति से साइकिल चलाता है, तो यानी कि ये जो है चाल एक्स की, यानी पैदल चाल जो हो जाएगा पाँच मीटर प्रति सेकेंड, मीटर में है तो ये भी हो जाएगा। और जो साइकिल वाला मामला है, ठीक है, तो साइकिल से यानी कि मान लेते तो वो साइकिल चलता है वो वाई है, जो कि कैसे है बीस मीटर प्रति सेकेंड है, ठीक भाई दोनों का दे रखा है।
वह परिवहन के दोनों तरीकों से के संयोजन से 600 मीटर की दूरी तय करता है, है ना, दोनों तरीकों से 600 मीटर की दूरी तय करता है, करने के लिए 45 सेकेंड लेता है, यह समय है। तो हम लोगों को यह बताना है कि उसने साइकिल से कितनी दूरी तय करी है। अब आप क्या कर सकते हैं इसमें देखिए, अब हमें ये तो पता नहीं कितनी दूरी वो चला था आ, साइकिल से और कितनी दूरी पैदल। तो इसमें हम क्या करेंगे और डायरेक्ट इसको यहाँ पे जो है 20 और 5, चूंकि हमें पता है समय बराबर होगा, समय तो इधर मान लीजिए ये भी समय है, ये भी समय है, और ये समय समय बार बार क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि होता है दूरी बटे चाल बराबर समय बराबर चाल बराबर सॉरी समय बराबर दूरी बटे चाल। तो दूरी क्या है 600 है ना, ध्यान से देखिए जो दूरी है वो 600 है, ठीक है। और चूंकि दूरियां समान होती हैं तो आप एक तरीका ये भी कर सकते हैं कि इसमें जो है पाँच मीटर प्रति सेकंड की गति से चाल है, तो आप अगर साइकिल वाले का पैदल वाले का निकालना चाहें तो अगर इसका चूंकि ये चाल निकला है, अगर आप समय निकालना चाहें, है ना, इस पैदल वाले का दो तीन तरीके से लगा सकते हैं। यदि इस तरीके से लगाएंगे, पैदल वाले का अगर समय निकाल लें, समय बराबर क्या होता है दूरी बटे हाँ बात है, अगर हम दूरी निकालें तो भी हम समय में निकाल लेंगे तो बेहतर रहेगा, तो समय और समय में हो जाएगा। देखिए दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल चाल गुणे समय। तो मान लेते हैं वो टी टाइम लिया था, है ना, एक्स वाई मानने की जरूरत ही नहीं है, वो टी टाइम लिया था, टी टाइम ये चला है और ये जो चला है 45 माइनस टी, बात को समझिए, टी टाइम तक इसने यात्रा तय करी है पैदल, और बचा हुआ जो टाइम होगा 45 में से घटा लेंगे, वो साइकिल से चलता है, हाँ। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और अब हम दूरी बराबर कर लेंगे, ये अब ये कॉन्सेप्ट आप खत्म कर सकते हैं, ये ऐसा नहीं दो तीन तरीके से लगा सकते हैं। अब अगर दूरियां बराबर करेंगे तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय। तो अब देखिए इसकी चाल, तो देखिए चाल क्या है 5 मीटर प्रति सेकंड और समय क्या है टी सेकेंड, सेकेंड है ये ध्यान दीजिएगा, मैं सेकेंड मान रखा हूं, ठीक है, ये भी सेकेंड है। तो इन दोनों की दूरियां जो हो जाएंगी, इन दोनों सॉरी इन दोनों इन दोनों के द्वारा ली गई और जो दूरियां हो जाएंगी वो क्या है, दूरी के बराबर ही है, चूंकि उतने तो समय चलेंगे। देखिए दूरी बराबर चाल गुणे समय, मान लीजिए इसने 600 मीटर में से और कुछ दूरी चला, बचा हुआ ये 600 मान लीजिए यहाँ कहीं है, तो जब इतना ये है और प्लस जोड़ेंगे पैदल और प्लस साइकिल जोड़ेंगे तो 600 को बराबर ही तो होगा, तो वही मैं कर रहा हूँ दूरी। तो ये देखिए चाल गुणे समय प्लस साइकिल वाले का चाल गुणे समय, तो उसकी जो चाल है क्या है 20 है और समय क्या है 45 माइनस टी। क्लियर? इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए ये 5t हो गया और प्लस यहाँ पे इसको गुणा करा लीजिए तो क्या हो जाएगा 900 माइनस बीस टी बराबर 600। अब देखिए बड़ा आसान है, यहाँ से घट गया माइनस का पंद्रह टी बचा और ये भी घट गया माइनस का, सॉरी हाँ तो माइनस ये सब कट गया तो पंद्रह दूनी तीस। तो ये आप देख रहे हैं जो समय लग रहा है टी जो है वो बीस है, बीस सेकेंड। पूछा क्या था कि साइकिल से वो कितनी दूरी चलता है, कितना समय तक चलता है, हम लोग को समय निकालना था तो यहाँ ये वाला तरीका ठीक था इसीलिए। तो ये देखिए 45 में से 20 घटा लीजिए, बचा हुआ भाई 25 सेकंड। क्या करता है वो साइकिल से चलता है, ये तो पैदल से टी पैदल तो आया है, तो इसमें हम लोगों ने ठीक ठाक टाइम खर्च कर लिया और मुझे लग रहा था इसमें करना चाहिए था। और मैं ये जो ये वाला जो समय समय बराबर कर रहे थे इससे भी आराम से आप लगा सकते हैं ना, दूरी बटे चाल दूरी बटे चाल करके निकाल लीजिए, ठीक है, तो भी इजीली सॉल्व हो जाएगा, लेकिन मानना सही पड़ेगा, ठीक है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो गया 25 सेकेंड हो गए, साइकिल से वो कह रहा था। तो अब हमें क्या है आगे चलना है। आगे क्या है, एक कमरे की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई पाँच अनुपात चार अनुपात दो के अनुपात में है। यदि लंबाई, इसको थोड़ा सा ध्यान देखिए, थोड़ी ड्रैग कर दिया गया है। यदि यदि लंबाई में 20 परसेंट, चौड़ाई में 25 परसेंट और बढ़ा बढ़ जाती है और जबकि ऊंचाई 25 परसेंट कम हो जाती है, तो कमरे की चार दीवारों की का कुल क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन होता है, है ना। तो ये एक टॉपिक है, आपको वीडियो अगर आप कंटिन्यू देख रहे हैं तो आपको वीडियो एक मिला होगा, आ, उस तरीके से आप बड़ा आसान तरीके से लगा सकते हैं ट्रिक से, और बाकी अगर चाहेंगे तो ऐसे तो बड़ा समय लग जाएगा, है ना। अब चूंकि देखिए इसमें इतना परिवर्तन ये चार है तो मान लीजिए कुछ ना कुछ हम वेरिएबल मानेंगे तो एक्स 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 मान लेंगे तो चार एक्स चार पाँच एक्स चार एक्स दो एक्स हो गया। और पच्चीस परसेंट बढ़ाएंगे, है ना, तो पच्चीस परसेंट उसका बढ़ा दिए, फिर बीस परसेंट बढ़ा दिए, फिर पच्चीस परसेंट घटा दिए, जो भी है इस तरीके से हम करेंगे तो फिर लास्ट में हम फिर उन दोनों का निकालते हैं कि ये कितना का क्या हो गया, है ना। तो मैं पहले शॉर्ट उसको रहने दीजिए, Sort Trick से सॉल्व करिए, है ना। और लेकिन उसके लिए तो वस्तु जो है एक ही जैसी होनी चाहिए, ये अलग अलग है। चलिए अच्छा इसको बेसिक से ही लगा लेते हैं, बड़ा कम समय लगेगा। पहले इसको बेसिक से ही लगा लेते हैं। देखिए पाँच एक्स है, पहले पाँच एक्स था, अब बीस परसेंट क्या हो गई है, बढ़ गई है, है ना। तो एक सौ बीस बटे सौ, यही तो करते हैं हम लोग। तो चलो भाई बढ़ गया ये, तो पाँच दूनी दस, दो छंग बारह, कितना हो गया, छः एक्स हो गया। ठीक है, ये समझते रहिएगा, दिख रहा होगा आपको। अब इस चार वाले में क्या है, पच्चीस परसेंट, यही तो है, पहले लंबाई चौड़ाई फिर ऊंचाई, तो चौड़ाई में क्या है, पच्चीस परसेंट बढ़ गया है। तो देखिए चार एक्स जो मान था वो चार एक्स, हम चूंकि अलग अलग मानेंगे तो इस तरीके से पच्चीस परसेंट बढ़ गया है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, पाँच और चार, चार से चार कट गया, तो ये भी क्या हो जाएगा, पाँच एक्स। बड़ा इजी है, बड़ा सिंपल तरीके से आ रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें जो है कम हो गया, ये महाराज कम हो गए, तो अब क्या करेंगे, टू एक्स था कम हो गया तो पिचहत्तर बटे सौ, ये तो समझते हैं ना, कम होता तो घटाते हैं सौ में से, तो ठीक है। यहाँ तीन और चार, तो दो दूनी चार, आप देख पा रहे हैं ये थोड़ा सा मामला इसका गड़बड़ हो गया है, हो गया तीन एक्स बटे दो। अच्छा सही बटे में है तो सही बटे में ही रख लेते हैं इसको, तीन एक्स बटे दो। अब हमें ये देखना कम हुआ कितना ज़्यादा हुआ। हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। देखिए एक तो हमारा छः एक्स है, दूसरा पाँच एक्स है और तीसरा ये इतना हो गया, तो सबको जोड़ लेते हैं। एक मिनट, ये क्षेत्रफल कहाँ है ये ध्यान दीजिएगा, क्षेत्रफल कहाँ है तो सबकी दीवारों का कुल क्षेत्रफल। वाह, सवाल को देखिए कितना बढ़िया से डेकोरेट किया है। दीवारों का कुल क्षेत्रफल कह रहा है, यानी कि दीवारें चाहिए। अब मैं थोड़ा सा इस पे और बात करता हूं। देखिए ये आपका मान लीजिए ऐसा कुछ कमरा है, ठीक है, एक मिनट क्या हो गया भाई, हाँ ये आपका मान लीजिए ऐसा कुछ कमरा है और ऐसा मान सकते हैं जिसमें हमें इस छत से कोई मतलब, सॉरी फर्श से कोई मतलब नहीं है, इस छत से भी कोई मतलब नहीं है। हमें क्या चाहिए, चार दीवारें। चार दीवारें में क्या हो जाएगा, आप डायरेक्ट सूत्र लगाना चाहे तो लगा सकते हैं। इसमें क्या देखिए, लंबाई चाहिए, लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई दो बार और, और ऊंचाई, ठीक है चौड़ाई हमें लेना ही नहीं था ना। देखिए ये हमें क्या चाहिए, लंबाई और ऊंचाई। तो देखिए H L H into L H दो बार तो टू एल एच हो गया, प्लस ये क्या हो जाएगा, बी और एच है। हमें ये जो है इसको हमें लेना नहीं है तो ये छोड़ देंगे भाई, ये इधर से चौड़ाई हो गई, चौड़ाई गुणे ऊंचाई, ठीक है, तो प्लस टू बी एच। और फिर आप देखेंगे इसको डायरेक्ट हम जब चारों दीवारों का निकालेंगे तो क्या कर रहे थे हम लोग, two H L plus B, तो इस तरीके से लगा लेंगे। और पहले में हम लोग का क्या था, मान लीजिए x हम लोग मानेंगे ही नहीं, तो डायरेक्ट अगर हम पहले वाला निकालें तो हम लोग पास क्या था, पाँच चार और दो था ना, तो दो, ऊंचाई कितनी थी दो, डायरेक्ट मैं रख रहा हूँ। लंबाई कितनी थी हम लोग पास, पाँच थी, प्लस चौड़ाई कितनी चार, ठीक है। x हटा दिया हूँ, देखिए मैं गलत तो नहीं कर रहा हूँ, हाँ पाँच चार दो ही तो है, और बाद में छः पाँच और डेढ़ हो जाएगा, इतना ही तो ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेंगे हम लोग, पाँच चार नौ, नौ चौको छत्तीस, मान लेते हैं छत्तीस मीटर स्क्वायर है, मीटर में तो मीटर स्क्वायर, ये पहले वाला था। बाद वाला क्या हो जाएगा, बाद वाले में मैं x पहले से हटा दिया हूँ, कोई दिक्कत नहीं, आप चाहे तो x लगा सकते हैं, बुरा लग रहा हो तो, हमें ऐसा थोड़ी किसी को दिखाना है। यहाँ पे भी क्या कर लेंगे, ऐसे सूत्र आप देखिए आमतौर पे सूत्र बनाना सीख लीजिए, क्योंकि कभी वो छत रखता है, कभी फर्श नहीं रखता है, और कभी दोनों नहीं रखता है, ये चीज़ें हैं, तो ये ध्यान देंगे आप लोग। अब हम लोग क्या करेंगे, नया जो बाद वाला या नया हम कह सकते हैं, तो नए वाले में क्या है दो, और ऊंचाई कितनी है हमारे पास एक ब, तीन बटे दो, तीन बटे दो, यही तो है ऊंचाई। और लंबाई कितनी है हम लोग पास छः है, और चौड़ाई कितनी हो, एक एक बढ़ती गई है ना, पाँच हो गई है। देख लीजिए, यकीन नहीं है तो देखिए ये पाँच हो गया है, ये छः हो गया है, और ये तीन बटे दो। एक्स मैं हटा दिया हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, कितना हो गया तैंतीस, तो देखिए छः पाँच ग्यारह, ग्यारह तीन तैंतीस, तो तैंतीस तैंतीस मीटर स्क्वायर। पूछा क्या है कि क्या अंतर, देखिए पहले से तो कम हो गया ना, तीन मीटर स्क्वायर कम हो गया, देखिए तीन मीटर स्क्वायर कम हो गया, ये छत्तीस था, ये तैंतीस ही है, बेचारा कम हो गया। क्या कहा था देखते हैं जरा, यार ये तो गुने में कह रहा है प्रारंभिक क्षेत्रफल का एक बटे बारह कम हो जाएगा, प्रारंभिक क्षेत्र का एक बटे पाँच बढ़ जाएगा, तो बढ़ने वाले तो ऐसे कम हो खत्म हो गए, चूंकि कम हो रहा है तो ये दोनों खत्म हो गए, प्रारंभिक क्षेत्रफल का एक बटे बारह कम हो जाएगा। तो देखिए प्रारंभिक क्षेत्रफल का एक कितना भाग है, तीन जो है प्रारंभिक क्षेत्रफल का कौन सा भाग है, तो देखिए प्रारंभिक क्षेत्र का कितना भाग है, तो मान लेते हैं x भाग है, है ना, और कौन सा तीन मीटर, तो आप डायरेक्ट निकालना चाहें तो तीन से भाग कर दीजिए तो समझ में आ जाएगा। तो देखिए बारह, बारहवां भाग हो जाएगा, इसका बारहवां भाग कम हो गया है ना, तीन। तो ये तरीका ये भी था, कुछ करना नहीं था इसमें, तो इसका जो आंसर हो जाएगा एक बटे बारह कम हो जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप छत्तीस का एक बटे बारह करिए तो तीन ही मिलेगा, है ना, तो उसका छत्तीस का एक बटे बारह यानी कि बारहवां भाग।
ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। देखिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है, इजी तरीके से और बेसिक तरीके से हम लोग सॉल्व करते हुए चलेंगे जो एक्चुअल में ज़रूरत होती है आमतौर पे। अब जैसे ये है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, चार एक्स की घात चार प्लस दस एक्स की घात इतनी इतनी पता नहीं कितनी है ना, को एक्स प्लस दो से विभाजित किया जाता है तो शेषफल। देखिए आप बहुत तेज अगर भाग कर सकते हैं तो भाग करिए, और बाकी तरीका हम कहें तो भाग ही करना ठीक रहेगा आमतौर पे, इसको समीकरण बनाने में उलझ जाएंगे तो भाग कर लीजिए भाई। भाग कैसे करते हैं हम लोग जरा देखिए। अभी देखिए बड़ा आसान तरीके से हम लोग फटाफट कर लेंगे। और माइनस बीस एक्स स्क्वायर प्लस नब्बे, हम लोग का टारगेट होता है पहले निपटाना है सबसे पहले को, तो एक्स प्लस टू, ये भाग आप सीख सीख चुके होंगे पहले ही। तो देखिए चार, अब चूंकि हमें पता है निपटाना ही है, तो देखिए चार एक्स क्यू से, तो देखिए चार एक्स क्यू से करेंगे तो यहाँ एक तो हो गया चार एक्स की घात फोर हो गया, और ये चार दूनी आठ, देखिए आठ हो गया एक्स क्यू। अब चिन्ह बदलेंगे, निपट गए ये महोदय, घट गए तो बच गए टू एक्स क्यू। अब फिर हमें काटना है, अब हमें आंसर नहीं देख रहे हैं हम लोग क्योंकि हमें क्या है शेष देखना है मात्र, इसीलिए। फिर भी अगर देखिए हमें क्या करना है, अब दो काटना है तो दो एक्स स्क्वायर से गुणा कराएंगे ना, मैं अब यहाँ लिख रहा हूँ तो दो एक्स स्क्वायर से, अब बाकी इसको उतार लीजिए ना पहले, तो क्या हो जाएगा भाई दो एक्स की घात तीन, हमें पहला टारगेट बना के निपटाना है, बाकी चार एक्स स्क्वायर ये हो गया। और एक चीज़ हमें प्लस का रखे हैं तो यहाँ प्लस रहेगा, ठीक है। ये तो खत्म हो गया, ये बदल जाएगा तो ये चौबीस हो गया, चौबीस एक्स स्क्वायर यहाँ दिख नहीं रहा है, चलिए आगे यहाँ हम लोग देख लेंगे। चौबीस एक्स स्क्वायर हो गया और प्लस नब्बे, बस यहीं से हमें निपटा लेना था। अब हम चौबीस से ही करेंगे क्योंकि हमें काटना ही काटना है, तो चौबीस एक्स से हम क्या करेंगे इसको, एक मिनट, एक्स स्क्वायर के बाद डायरेक्ट नब्बे आ गया है। पूछा क्या से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा, और शेषफल इस तरीके से है। चलिए ठीक है, अब मजबूरी हम लोग को थोड़ा और आगे जाना है, थोड़ा सा व्यापक दे रखा है, तो फिर से काटेंगे चौबीस एक्स से, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा देखिए ये चौबीस एक्स स्क्वायर तो रहेगा ही, ये खत्म हो गया, और यहाँ पे चौबीस दूनी अड़तालीस हो जाएगा, प्लस का अड़तालीस एक्स, ये तो खत्म हो जाएगा, लेकिन ये अलग अलग हो गए, समझ रहे, चिन्ह बदलेंगे तो यहाँ पे माइनस का अड़तालीस एक्स हो जाएगा और ये प्लस का हमें पूरा उतारना ही पड़ेगा। और फिर हम फिर अड़तालीस से फिर से करेंगे, चूंकि हमें निपटाना ही निपटाना है, तो अब माइनस से करना पड़ेगा। मान लीजिए यहाँ था तो माइनस का अड़तालीस से हम गुणा कराएंगे तो माइनस का अड़तालीस एक्स आ जाएगा, और अड़तालीस से हम दो में भी तो कराएंगे तो प्लस माइनस माइनस, यही हमें समझना था, ठीक है। तो कितना हो जाएगा हम लोग पास नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, अड़तालीस दूनी छियानबे माइनस का चिन्ह बदल लिए, ये कट गया, चिन्ह बदल लिए, और हाँ यहाँ पे माइनस है तो माइनस का हम लोगों ने लिया था, क्योंकि यहाँ चिन्ह बदलने पे माइनस ही तो आया था। तो ये कुछ तो गड़बड़ है भाई, माइनस का और 96 यदि है तो छः ही तो बचना चाहिए था। तो यहाँ पे प्लस माइनस में कुछ गड़बड़ हुआ है, I think हो सकता है। हाँ, गड़बड़ ये हुआ है कि यहाँ हम लोगों ने चिन्ह जो है माइनस माइनस का यहाँ माइनस लगाना था ना, तो हम लोग चिन्ह नहीं बदलेंगे, ये कट गया और ये प्लस का ही रहेगा, ठीक है, ये प्लस का रहेगा और ये भी प्लस का रहेगा, क्योंकि हम लोग ये प्लस का लेंगे तो ये भी यहाँ पे प्लस ही आएगा छियानबे, लेकिन बाद में चिन्ह बदलेंगे तो ये कटेगा, बाद में चिन्ह बदलेंगे तो माइनस का छः घट के आ जाएगा आंसर। ठीक है, यहाँ हम लोग ध्यान नहीं दिए थे, यहाँ माइनस नहीं लिखे थे, और माइनस का छः कुल मिला के भाग करना था, ज़्यादा कुछ करना नहीं था, और इसमें भी उलझा देता, ऐसा नहीं है, टाइम उलझाने का मतलब कुछ नहीं है, टाइम कंज्यूम करा लेगा बस, और कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, यहाँ जगह नहीं थी तो यहाँ शायद आपको समझ में आया होगा, लेकिन आप भाग कर लेंगे। तो आगे चलते हैं हम लोग। ऐसा नहीं है कि बहुत रॉकेट साइंस वाले ही हैं, जैसे आएंगे उस तरीके से हैं। अब ज़रा इसको देखिए, ये कैसा है। यदि रेखा देखिए, ऐसे कुछ एडवांस लेवल आप कह सकते हैं इसको। यदि रेखा डीई को त्रिभुज एबीसी के आधार बीसी के समांतर खींचकर, अच्छा देखिए त्रिभुज कुछ है, मान लीजिए ऐसा कुछ त्रिभुज है, है ना, तो बीसी के समांतर खींचकर, नाम पहले दे दीजिए, एबीसी ये त्रिभुज है और एक डीई त्रिभुज बनाया जा रहा है। डीई को त्रिभुज एबीसी आधार बीसी के समांतर खींचकर, तो बीसी ये है तो उसके समांतर यहाँ हो जाएगा ना, तो डीई हो गया, इतना हो गया। खींचकर दूसरी दो भुजाओं को अंतर विभाजित किया जाता है, बाकी इन दोनों को काट दिया जाता है, अंतर विभाजित कर दिया जाता है, ठीक है, यहाँ से हो गई है। तो निम्न में से कौन सा इस स्थिति के लिए सही समीकरण है? तो इसमें से कौन सा समीकरण सही हो सकता है? तो क्या होगा, ये दोनों आपस में आपस में बराबर ऐसा कुछ दिया होगा या इनका आपस में, तो देखिए ए बी बटे डी ई, ए बी बटे डी ई, नहीं ऐसा तो ठीक है, यानी ये कह रहा है ये आपस में, फिर ए सी, ए सी बटे ई सी, नहीं ये तो गलत हो गया, आगे ये गलत हो गया कुल मिला के, इस तरीके से ऐसा नहीं होगा। और आगे हम लोग देखते हैं क्या है ए डी, यानी ये ए डी है, ए डी बटे ए बी, ए डी बटे ए बी बराबर डी बी डी बी, अब देखिए डी बी है तो ये पहले गलत हो गया, बराबर हो ही नहीं सकता है। हाँ ये कहता कि पहले क्या है, ए डी बटे ए बी है ना, तो देखिए ए डी बटे ए बी अगर है तो वो बराबर हो जाएगा ए ई प्लस ए सी के, ऐसा कुछ है नहीं, ये कट गए महा महोदय, ये बाहर हो गए। और सही समीकरण चुनना में ए डी, अब देखिए ऐसा मैं जानबूझ के इतना टाइम कंज्यूम कर रहा हूँ आमतौर पे आप, और देखिए आमतौर पे आप लोग ऑप्शन लेकर के नीचे चला करें, है ना, उसमें से सी डी ज़्यादा होता है, तो फिलहाल सी देखते हैं हम लोग। ए डी और ए बी, देखिए ए डी बटे डी बी बटे डी बी, अगर ए ई और सी है तो हो जाएगा ई सी प्लस ए ई, नहीं नहीं देखिए ए डी प्लस, देखिए ए डी है तो ए डी जब है यहाँ पे तो यहाँ पर भी हमें ए ई होना चाहिए था, जो नहीं है। आगे क्या है, डी बी, डी बी यहाँ है तो यहाँ पे हमें ई सी होना चाहिए था, जो यहाँ पे नहीं है, ए ई है, गलत हो गया। और ये तो समीकरण बिल्कुल बना बनाया सा मिल गया देखिए हम लोग को, तो ये कुल मिला के ये वाला सही हो जाएगा, है ना। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं, पहले पर पहुंच गए हम लोग, सॉरी आगे थे इधर हम लोग कहाँ थे, हाँ तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, चौथा वाला। तो ये बड़ा इजी सा था, बस ये अंतर विभाजित करना वाला जो है समांतर कह रहा था, ये समझना था, बाकी कुछ है नहीं। अब इस सवाल को देखते हैं। देखिए ये है आपके आ, क्या नाम है, हाँ ट्रिग्नोमेट्री से, बहुत इजी टॉपिक है और कुछ लोगों को शायद थोड़ी बहुत डर लगते लगता हो, तो ऐसा कोई ज़्यादा इशू नहीं है। देखते हैं हम लोग, त्रिभुज पी क्यू आर में शीर्ष क्यू समकोण है। अब देखिए चित्र बनाते कैसे हैं, ऐसा चूंकि हमें जब ऐसा कुछ कह रहा है तो ट्रिग्नोमेट्री में आपको ऐसा ही बनाना होता है, क्योंकि एक समकोण होता है। समकोण होने का मतलब वहां पे नब्बे अंश का कोण है, और जो नब्बे अंश का कोण है वो क्यू कह रहा, साफ साफ क्यू जो है समकोण है कह रखा ना, स्पष्ट कह रखा है, तो क्यू यहाँ रहेगा। बाकी देखते हैं, कॉसेक पी सत्रह बटे पंद्रह है तो साइन are का मान बताना है। तो यहाँ पे देखिए P Q R, P Q R है तो देखिए हम पी क्यू आर यहाँ नाम रख लीजिए, और देखिए देखिए साइन जो होता है, देखिए यहाँ ध्यान दीजिए साइन, अब जिसका नाम पहले ले रहा है तो उसके परिप्रेक्ष्य हम देखेंगे, पी कहा है तो हम पी के हिसाब से देखेंगे, है ना। तो फिलहाल जो साइन होता है वो कॉसेक का अपोजिट होता है, यानी कि आपस में ऐसे अपोजिट ही तो होते हैं सब, है ना। तो ये कह रहा है कोसेक पी जो है सत्रह बटे पंद्रह है, सत्रह बटे पंद्रह है। तो ये जो पी की बात कर रखा है और कॉसेक जो होता है वो क्या होता है, कॉसेक बराबर क्या होता है, कर्ण बटे लंब, यही तो होता है, क्योंकि इसका होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब कर्ण बटे लंब इसका हो जाएगा। और पी के परिप्रेक्ष्य में कर रखा है, जब पी के परिप्रेक्ष्य में कहेगा तो हमें क्या करना होगा, यहाँ से हमें ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ से यानी कि ये जो हमें ध्यान देने वाली बात है, जब इसकी बात कर रखा है तो उसको आधार मान रखा है। देखिए अब इसके अनुसार जब P कहा है तो मुझे P यहाँ रखना चाहिए था। ध्यान से देखिए, ऐसा, सॉरी P यहाँ है तो इधर का बन गया मेरा, तो Q यहाँ नब्बे अंश और फिर R यहाँ, ठीक है। तो P के सापेक्ष यानी ये आधार के रूप में है, तो इसके अनुसार ये जो कॉसेक हो जाएगा, यहाँ पे हम एक तो कर्ण तो होगा ये, ठीक है, कर्ण सत्रह हो जाएगा, लंब ये हो जाएगा। एक्चुअल में होना है तो ये चाहिए चित्र के अनुसार, लेकिन जब P का नाम लिया तो हम इसको कहेंगे वो आधार में आ जाता है। बस इतना समझ लीजिए, बाकी ज़्यादा कुछ समझने की जरूरत नहीं है। तो पंद्रह आ गया, ठीक है। तो साइन are का मान पूछा है, और किसी का भी पूछो यार, हमें बस ये निकाल लेना है। अच्छा साइन are का ये भी तो ध्यान रखिए, साइन का मतलब क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, लेकिन वो कह रखा है क्या आर, यानी आर के परिप्रेक्ष्य में। तो अगर ऐसा पी के परिप्रेक्ष्य में कह देता तो हम उसी का उल्टा कर लेते, लेकिन ये कह रहा है तो अब इसके लिए हम आर के हिसाब से हमें ये चाहिए, अब ये हमें लंब चाहिए, कर्ण तो है लंब चाहिए। तो बस लंब के लिए डायरेक्ट आप क्या करें, देखिए सूत्र यही होता है, बचपन में हम लोग पढ़ रहे थे पाइथागोरस प्रमेय वाला। तो क्या होता है, कर्ण स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। आमतौर पे हमें लंब निकालना है तो हम लोग क्या कर लेंगे, इसका वर्ग करके आधार घटा लेंगे। तो देखिए आप अगर नहीं जानते तो एक ट्रिक था, मैंने बताया हुआ था, आप उससे कर लीजिए इस तरह, इसका वर्ग करिए सात सत्ते उनचास, अगर नहीं होता तो एक जीरो यहाँ लगा लेते हैं, दो नहीं होते तो एक का फिर वर्ग करिए, एक का एक का एक ही रहेगा, आपस में गुणा दो से गुणा सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, यहाँ पे जगह छोड़ते हैं, यहाँ लिख लेते हैं, तो कितना हो जाएगा हमारे पास टू एट नाइन। ये हो गया क्या, कर्ण। कर्ण को अब आधार से घटाना है, सीधी सी बात है, फिर स्क्वायर मतलब हटा लेना है। समीकरण से सॉल्व करते हैं और आप या तो चाहें इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम घटा लेंगे, बचेगा क्या हमारे पास, ये देखिए यहाँ पे जो था नौ है, यहाँ बचा चार, यहाँ पे छः और यहाँ पे कुछ नहीं। अब चूंकि देखिए लंब का स्क्वायर है, लंब स्क्वायर है तो लंब का कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, सीधी सी बात है। तो बस हमें आठ ही तो चाहिए था। और अब इसके अनुसार लंब बटे कर्ण यानी कि आठ, आठ बटे सत्रह, यही तो है, बड़ा इजी। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर लेंगे। थोड़ा टाइम तो मैथ्स में कंज्यूम होता ही है, आप जितना फास्ट कैलकुलेशन करेंगे, चूंकि मैं यहाँ पे बात भी कर रहा हूँ आपसे इसलिए टाइम लगता है। तो इसका देखिए ये वाला ऑप्शन हो गया है। तो आप कमेंट करिएगा कि आपको क्या ये हेल्पफुल लग रहा है मैथ्स के प्रैक्टिस सेट और रीजनिंग के भी आपके उसमें देखिए जाइए, प्लेलिस्ट में देखिए मिल जाएंगे, GS के भी, ठीक है। सारे के सारे जो है प्रैक्टिस सेट आपको कंटिन्यू मिलते रहेंगे। और आप कमेंट करिएगा, है ना, अपने हिसाब से आपको कैसा लग रहा है और क्या सुधार कुछ होने चाहिए, आप सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। मैं उस पर अमल करने की कोशिश करूंगा।
तो फिलहाल ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और बने रहिए चैनल के साथ। और यदि आप पहली बार आपने विजिट किया है चैनल पर तो आप सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, यानी घंटी बजा देंगे कुल मिला के, सीधी सी बात है हिंदी में बात करें तो, जिससे आपको जानकारी मिलती रहेगी। वीडियो अब वीडियो आपको मिलते रहेंगे लगातार दिन भर में कई बार, ठीक है, चौबीस घंटे में। तो देखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि ये मौका आखिरी है, उसके बाद चौंसला पता नहीं कब तक जाएगा। और मैं ऐसे शब्दों का प्रयोग कर ले रहा हूँ तो और ज़्यादा वो मत समझिएगा, है ना। कहने का मतलब पता नहीं अब वैकेंसीज निकलेंगी कि नहीं, है ना, railway वगैरह की। तो बस ये आखिरी है। खुद को खुद यानी कि हम तो कहें खुद की जान लगा दीजिए, नहीं तो फिर कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आशा और कुछ नहीं छोड़ने के लिए कह रहा हूँ, ठीक है। ढेर सारी बातें हो गई, फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।